मेरे YouTube channel my life my way पर आपका फिर से स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं awkash wali sabhyata, यह कविता जो रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखी गई है। इस कविता को पढ़ने से पहले हम दिनकर जी का थोड़ा सा परिचय देख लेते हैं। हिंदी के सुविख्यात कवि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म तेईस सितंबर उन्नीस सौ आठ ईस्वी में सिमरिया, जिला मुंगेर, जो बिहार में है, एक सामान्य किसान रवि सिंह तथा उनकी पत्नी मन रूपी देवी के घर में हुआ था। रामधारी सिंह दिनकर एक ओजस्वी राष्ट्रभक्ति से ओतप्रोत कवि के रूप में जाने जाते थे। उनकी कविताओं में छायावादी युग का प्रभाव होने के कारण श्रृंगार के भी प्रमाण मिलते हैं। संस्कृत के एक पंडित के पास अपनी प्रारंभिक शिक्षा प्रारंभ करते हुए दिनकर जी ने गांव के प्राथमिक विद्यालय से प्राथमिक शिक्षा प्राप्त की एवं निकटवर्ती बोरो नामक ग्राम में राष्ट्रीय मिडिल स्कूल, जो सरकारी शिक्षा व्यवस्था के विरोध में खोला गया था, में प्रवेश प्राप्त किया। यहीं से इनके मनोमस्तिष्क में राष्ट्रीयता की भावना का विकास होने लगा था। हाई स्कूल की शिक्षा इन्होंने मोकामा घाट हाई स्कूल से प्राप्त की। इसी बीच इनका विवाह भी हो चुका था तथा ये एक पुत्र के पिता भी बन चुके थे। उन्नीस सौ अट्ठाईस में मैट्रिक के बाद दिनकर ने पटना विश्वविद्यालय से उन्नीस सौ बत्तीस में इतिहास में बी ए ऑनर्स किया। पटना विश्वविद्यालय से बी ए ऑनर्स करने के बाद अगले ही वर्ष एक स्कूल में यह प्रधानाध्यापक नियुक्त हुए। पर उन्नीस सौ चौंतीस में बिहार सरकार के अधीन इन्होंने सब रजिस्ट्रार का पद स्वीकार कर लिया। लगभग नौ वर्षों तक वह इस पद पर रहे। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश स्वाधीन हुआ और वह बिहार विश्वविद्यालय में हिंदी के प्राध्यापक व विभागाध्यक्ष नियुक्त होकर मुजफ्फरपुर पहुंचे। उन्नीस सौ बावन में जब भारत की प्रथम संसद का निर्माण हुआ तो उन्हें राज्यसभा का सदस्य चुना गया और वह दिल्ली आ गए। दिनकर बारह वर्ष तक संसद सदस्य रहे। बाद में उन्हें सन उन्नीस सौ चौंसठ से उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी तक भागलपुर विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया। लेकिन अगले ही वर्ष भारत सरकार ने उन्हें उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर तक अपना हिंदी सलाहकार नियुक्त किया और वह फिर दिल्ली लौट आए। दिनकर के प्रथम तीन काव्य संग्रह प्रमुख हैं। रेणुका जो उन्नीस सौ पैंतीस में प्रकाशित हुई, हुंकार जो उन्नीस सौ अड़तीस में प्रकाशित हुई थी और रसवंती जो उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। ये उनके आरंभिक आत्ममंथन के युग की रचनाएं हैं। राष्ट्र कवि रामधारी सिंह दिनकर ने हिंदी साहित्य में न सिर्फ वीर रस के काव्य को एक नई ऊंचाई दी, बल्कि अपनी रचनाओं के माध्यम से राष्ट्रीय चेतना का भी सृजन किया। आइए अब हम पढ़ते हैं awkash wali sabhyata कविता पढ़ते हैं और उसकी समीक्षा करते चलते हैं। मैं रात के अंधेरे में सितारों की ओर देखता हूँ, जिनकी रोशनी भविष्य की ओर जाती है।
अनागत से मुझे यह खबर आती है कि चाहे लाख बदल जाए मगर भारत भारत रहेगा। जो ज्योति दुनिया में बुझी जा रही है वह भारत के दाहिने करतल पर जलेगी। यंत्रों से थकी हुई धरती उस रोशनी में चलेगी। इस कविता में आधुनिक मशीनी सभ्यता की दौड़ में सारे विश्व के उलझने की बात कही गई है और इस दौड़ते भागते विश्व और भारत की अमरता की बात की गई है। कवि कहते हैं कि रात के अंधेरे में चमकने वाले तारे भी जो भविष्य भी देखेंगे, हम नहीं रहेंगे पर ये तारे भविष्य आने वाला भारत विश्व देखेंगे। ये सभी भारत की परंपरा और इसके चिरकाल तक अपनी संस्कृति को जीवित रखने की बातें कहते हैं। आने वाला कल जो अभी पता नहीं है, पर फिर भी ये कहते हैं कि पूरे विश्व में भारत कालजयी रहेगा। जो ज्योति मानवता की सारी दुनिया में बुझी जा रही है वह भारत में जलती रहेगी और एक समय ऐसा आएगा जब सारी दुनिया उसी ज्योति से जलेगी, उसी ज्योति से ज्योतिमान रहेगी और भारत सारे विश्व को अपनी रोशनी देगा और रास्ता दिखाएगा। अगली पंक्तियां हम पढ़ते हैं। साबरमती, पांडिचेरी, तिरुवनंतमलई और दक्षिणेश्वर ये मानवता के आगामी मूल्य पीठ होंगे। जब दुनिया झुलसने लगेगी, शीतलता की धारा यहीं से जाएगी। कब्रिस्तान में दौड़ती हुई संततियां थकने वाली हैं, वे फिर पीपल की छाया में लौट आएंगी। भावार्थ देखते हैं हम। कवि कहते हैं कि ये चार स्थल जो भारत के चारों दिशाओं में स्थित है और दुनिया को इसने मानवता का पाठ पढ़ाया था, जहां ये ही आने वाले भविष्य में मानवता के मूल्यों के तीर्थ स्थल होंगे। जब लोग मशीनी सभ्यता से त्रस्त होंगे तब यहीं से शीतलता की धारा निकलेगी। यह पीढ़ी जो मृग मरीचिका के पीछे दौड़ रही है, जो रेगिस्तान में भटकता रहता है, अब वह थकने वाला है। यानी जो मृग मरीचिका की तरह उस पानी की तलाश में रेगिस्तान में भटक रहा है जो है ही नहीं, जिस सुख की तलाश में मनुष्य भाग रहा है, भागते भागते अब वह थकने वाला है और अब वह भी प्रकृति की गोद में ही शरण लेने अवश्य लौट आएगा, क्योंकि जिस सुख की उसे तलाश है वह सिर्फ यहाँ है। अगली पंक्तियाँ हम देखते हैं। आदमी अत्यधिक सुखों के लोभ से ग्रस्त है, यही लोभ उसे मारेगा। मनुष्य और किसी से नहीं, अपने आविष्कार से ही हारेगा। भावार्थ है कि आज का मनुष्य अति लोभ से ग्रस्त है और हर सुख वह पा लेना चाहता है, और यही तृष्णा उसे एक दिन खत्म करेगी। यही महत्वाकांक्षा ही उसे, उसकी अमरता को पाने की लालसा ही उसे बर्बाद कर देगी। ज़्यादा जीने की इच्छा उसके आज को भी निगल जा रही है। अभी के संदर्भ में यह अच्छे से समझ आ जाएगा। जिस तरह एक उदाहरण हम देखते हैं आज के संदर्भ में, हमारे पड़ोसी देश द्वारा सूरज बनाने की कोशिश और इसके माध्यम से सारी दुनिया पर राज करने की अभिलाषा ने कोरोना जैसी महामारी को जन्म दे दिया, जिसके कारण आज सारी दुनिया में त्राही त्राही मचा है। अगर ऐसे देश परमाणु सूरज हथियार बनाने की जगह पर दवाओं का, मानव के लिए हितकारी वस्तुओं का आविष्कार करते तो यह दिन आज सारी दुनिया को नहीं देखना पड़ता। कवि ने ठीक ही कहा था, यह तो प्रमाणित हो ही गया। इन अनुभवशील आँखों ने मानव के कर्मों को पहले ही भांप लिया था कि मानव आगे चलकर यही करने वाला है और इस तरह के अकाल, महामारी ये मानव के ही लाए हुए हैं। आज इंसान अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मार रहा है, अपने आज को, अपने आने वाले कल को, सभी को वह नष्ट कर रहा है। आगे हम देखते हैं अगली पंक्तियां। गांधी कहते थे, अवकाश बुरा है, आदमी को हर समय किसी काम में लगाए रहो। जब अवकाश बढ़ता है आदमी की आत्मा ऊँगने लगती है। उचित है कि ज़्यादा समय उसे करघे पर जगाए रखो। awkash wali sabhyata अब आने ही वाली है। आदमी खाएगा, पिएगा और मस्त रहेगा। अभाव उसे किसी चीज़ का नहीं, केवल काम का होगा। वह सुख तो भोगेगा मगर अवकाश से त्रस्त रहेगा। दुनिया घूमकर इस निश्चय पर पहुंचेगी। अर्थ देखते हैं हम। इसी प्रकार गांधी जी कहते थे कि सबसे बुरा होता है कुछ ना करना, ये अहितकारी होता है, इसलिए हर समय कुछ न कुछ करते रहो। मानव को मशीनों पर निर्भर मत बनाओ, कम से कम करघा पर लगाए रखो। यानी लघु कुटीर उद्योग के बारे में यहाँ पर चर्चा की गई है और इसके महत्व को भी उजागर किया गया है। अवसाद का कारण भी यही कुछ न करना होता है, क्योंकि कुछ न करना यानी आत्मा भी थक जाती है। इसलिए अगर जीना है तो अपनी आत्मा को कहीं ना कहीं किसी न किसी काम में लगाए रखो, क्योंकि मशीनों ने आदमी के महत्व को ख़त्म कर दिया है। अब हर काम मशीनों ने संभाल लिया है और आदमी ने अपने आविष्कार से अपने आप को ही महत्वहीन कर लिया है। जिस सुख आराम की उसे तलाश थी वो तो मिल गई, पर अब वह खालीपन से ग्रस्त है। अब घर है, सभी सुविधाएं हैं, लेकिन जीवन खालीपन से भरा है। सुख के सामान तो हैं, पर उनमें से सुख गायब है।
यानी आत्मानुभव नहीं रहा, क्योंकि मशीनों में आत्मा नहीं होती। वह आपके वह आपकी भावनाओं को समझ नहीं पाएंगी और आपके सुख दुख को वह बांट नहीं पाएगी। आगे पढ़ते हैं हम कि सारा भार विज्ञान पर डालना बुरा है। आदमी को चाहिए कि वह खुद भी कुछ काम करे। हाँ, ये अच्छा है कि काम से थका हुआ आदमी आराम करे। यहाँ पर हम देखते हैं कवि का कहना है कि सारी दुनिया ये सारे कर्म करके अंत में समझेगी कि विज्ञान सुख के सामान तो देगा पर सुख का अनुभव छीन लेगा, इसलिए विज्ञान को सर्वे सर्वा नहीं बनाना है। अंत में कवि कहते हैं कि आराम उन्हें जरूर मिलना चाहिए जो लगातार काम में लगे हैं, यानी हमारे मजदूर, श्रमिक, कामगार, ये भी कहीं ना कहीं आराम के अधिकारी हैं। यानी जो कर्म करेगा वो ही उसके फल का हकदार होगा, तभी यह सभ्यता प्रकृति के अनुसार चलेगी, वरना विनाश ही विनाश है आगे। फिर मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में। अगर यह कविता आपको समझ में आ गई तो आप लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।